सुप्रभात छात्र छात्राश्च अद्य वर्गस्य विषयः धातु रूप प्रकरणम। यह वर्ग का विषय है अभी धातु रूप प्रकरणम। यह वर्ग सप्तम और अष्टम के लिए है और खष्टम वाले भी देखिए ये वीडियो में जानकारी ले सकते हैं। क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। अहम Krishnanand jha अस्मि। क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। धातु यहाँ पर देखिए, धातु तीन प्रकार के होते हैं, परस्मैपदी, आत्मनेपदी, उभयपदी। हमने आपको पिछले वीडियो में जानकारी दे चुके हैं कि परस्मैपदी पुरुष किसे कहते हैं, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष। बस उसी प्रकार धातु जो है, जितना भी काम है वो हंसना, खेलना, खाना, पीना, सोना, रोना, संसार में जितना भी कार्य है सभी धातु कहलाते हैं। अंग्रेजी में बोलेंगे तो वर्ब हो जाएगा, हिंदी में बोलेंगे तो क्रिया हो जाएगा और संस्कृत में बोलेंगे तो धातु हो जाएगा। अब चलिए लकार को हम देख लेते हैं। लट लकार, ऐसे Sanskrit vyakaran के दृष्टिकोण से लकार दस प्रकार के होते हैं। ऐसे Sanskrit vyakaran के दृष्टिकोण से लकार दस प्रकार के होते हैं, इस जिसमें मूलतः पांच लकार हमको अभी पढ़ना अति आवश्यक है। सबसे पहले लट लकार वर्तमान काल, अपने कॉपी में लिखिए आप, जिस क्रिया के अंत में ताते ती लगा रहे, जिस क्रिया के अंत में ताते ती लगा रहे वह लट लकार वर्तमान काल कहलाता है। मतलब जाता है, हंसता है, खाता है, पीता है, खेलता है, वह वर्तमान काल कहलाता है। लंग लकार भूतकाल, जिस क्रिया के अंत में, जिस क्रिया के अंत में था थे थी लगा रहे वह लंग लकार भूतकाल कहलाता है। जाता था, खाता था, हंसता था, खेलता था, पढ़ता था, यह लंग लकार भूतकाल कहलाता है। लिट लकार भविष्यत काल, जिस क्रिया के अंत में गागे गी लगा रहेगा वह लिट लकार भविष्यत काल कहलाएगा। क्या कहलाएगा? लिट लकार भविष्यत काल कहलाएगा। वह जाए, गागेगी, वह जाएगा, खाएगा, हंसेगा, पढ़ेगा, वह लिट लकार भविष्यत काल कहलाएगा। लोट लकार आज्ञा या अनुज्ञा, जाओ, खाओ, पियो, हंसो, खेलो, या दूध चाहिए, पानी चाहिए, चाय चाहिए, चाय चाहिए, उसको अगर हटाने के लिए लोट लकार आज्ञा का प्रयोग किया जाता है। विधिलिंग लकार चाहिए, अगर हमको कोई वस्तु चाहिए या कोई सामान चाहिए, उसमें विधिलिंग लकार का प्रयोग किया जाता है। अब चलिए हम आपको बताए थे, इससे पहले ही हम चर्चा कर चुके हैं कि धातु तीन प्रकार के होते हैं, एक परस्मैपदी, आत्मनेपदी और उभयपदी। अब हम पेज को पलटते हैं और आपको बताते हैं, यहाँ पर देखिए प्रथम पुरुष, यहाँ पर मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष। अब मान लीजिए हमको धातु लिखना है गम धातु। गम धातु कौन लकार है? लट लकार है। वर्तमान काल अभी हम आपको बता रहे हैं लट लकार। यह हो गया, ये हो जाएगा एक वचन, ये हो जाएगा द्विवचन और ये हो जाएगा बहुवचन। यहाँ पर एक मतलब समझिएगा एक वचन, दो मतलब समझिएगा दो वचन और बहु तीन मतलब समझिएगा बहुवचन। वचन किसको कहते हैं तो आपको मालूम है, जो एक मात्रा का बोध कराएगा एक वचन, जो दो मात्रा का बोध कराएगा द्विवचन, जो दो से अधिक मात्रा का बोध कराएगा बहुवचन। यहाँ पर मान लीजिए पठती है, ओ सॉरी गम धातु दिए हैं, तो यहाँ पर हो गया गच्छति, यहाँ पर हो जाएगा गच्छत, यहाँ पर हो जाएगा गच्छन्ति, यहाँ पर हो जाएगा गच्छसी, यहाँ पर हो जाएगा गच्छथ, यहाँ पर हो जाएगा गच्छत, यहाँ हो जाएगा गच्छामि, यहाँ हो जाएगा गच्छावह, यहाँ हो जाएगा गच्छामः। अब आपको हमको बताना है कि सह के साथ प्रथम पुरुष के कर्ता के साथ प्रथम पुरुष के क्रिया का प्रयोग होगा। अगर कर्ता रहेगा प्रथम पुरुष के एक वचन में तो क्रिया भी प्रथम पुरुष के एक वचन के होगा। कर्ता अगर रहेगा प्रथम पुरुष के द्विवचन में तो क्रिया भी प्रथम पुरुष के एक द्विवचन का लगाएँगे। वाक्य रहेगा लट लकार का तो लट लकार में जाएँगे। अगर मान लीजिए उदाहरण के तौर पर या तो लट लकार है, उसी तरह लंग लकार का भी प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष में एक वचन, द्विवचन, बहुवचन में अलग रूप चलेगा। इसी तरह मतलब अलग रूप चलेगा। जैसे कि मान लीजिए लिट लकार में, तो यहाँ पर लिट लकार में क्या हो जाएगा, यहाँ पर अगर मान लीजिए लिट लकार भविष्यत काल का बात रहेगा तो गच्छति के जगह पर हो जाएगा गमिष्यति, गमिष्यतः, गमिष्यन्ति, यहाँ पर हो जाएगा गमिष्यसि, यहाँ पर हो जाएगा गमिष्यथ, यहाँ पर हो जाएगा गमिष्यथ, यहाँ पर हो जाएगा गमिष्यामि, यहाँ हो जाएगा गमिष्यावह, यहाँ हो जाएगा गमिष्याम। लंग लकार की बात करेंगे तो अगच्छत, अगच्छताम, अगच्छन, अगच्छ, अगच्छतम, अगच्छत, अगच्छाम, अगच्छाव, अगच्छाम, ये लंग लकार का होगा। उसी तरह पांचों लकार में अलग अलग प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष एवं एक वचन, द्विवचन, बहुवचन में अलग अलग रूप चलेगा। ये अपने बुक से देखकर आप कॉपी में उतार कर इसको बना लीजिएगा। धन्यवाद, इसको याद कर लीजिएगा।